नमस्कार साथियों, मैं Arvind Singh Charan AmritKripa Academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका हार्दिक अभिनंदन व स्वागत करता हूं। तो सबसे पहले अगर थोड़ी सी बात की जाए तो हमारे सेमिनार की बात करते हैं। चौदह तारीख को आप सभी के लिए एक ओपन सेमिनार है जिसमें आप सभी का स्वागत है, पधारें आप। उसमें करियर गाइडेंस प्रोग्राम और AmritKripa Academy से जुड़ने की सभी बातें और शिक्षकों द्वारा आपको मार्गदर्शित किया जाएगा। तो उससे जुड़ते हुए आप AmritKripa Academy के साथ भी जुड़ें तो आपका सुस्वागतम है। चौदह तारीख को आप जरूर पधारें और सत्रह तारीख से हमारे बैचेज प्रारंभ है तो उनसे भी आप जरूर जुड़ें। तो बैचेज में आपके अभी REET पात्रता परीक्षा, 2nd grade, 1st grade, इनके बैचेज अभी स्टार्ट होंगे। फिर हम चलते हैं, सबसे पहले हम बात करते हैं कि अभी जैसे कि आज आपका बजट आया है, उसके बाद में हमारे REET की वैकेंसी 1st grade, 2nd grade की टीचिंग ग्रेड के एग्जाम या फिर उनकी वैकेंसियां आने वाली है। तो सबसे पहले हम एक बार geography के बारे में और जो REET का आपका सिलेबस है उसके बारे में थोड़ी परिचर्चा कर लेते हैं, क्योंकि किसी भी एग्जाम को देने से पहले आपको उसके सिलेबस के बारे में पता होना चाहिए, क्योंकि जब तक हम युद्ध लड़ने जाते हैं तो हमें अस्त्र शस्त्र का पता नहीं होता, तो हम युद्ध के मैदान में प्रवेश नहीं कर सकते। तो आप यूं मान के चलिए कि ये जो आपका सिलेबस है ये आपके अस्त्र शस्त्र है, तो इनमें कितनी धार आप कर सकते हो, कितना इनको अपने मस्तिष्क में उतार सकते हो, ताकि आप पॉइंट टू पॉइंट स्टडी करते हुए जाएं और अपना समय बर्बाद ना करें। तो सबसे पहले मैं जैसे कि इसको कहूं कि ये वर्ल्ड geography की आपकी यूनिट है, या आपका जो पॉइंट दिया हुआ है कि पृथ्वी एवं पर हमारा पर्यावरण, पृथ्वी एवं हमारा पर्यावरण, तो ये फर्स्ट यूनिट आपके geography वाले पार्ट में पृथ्वी एवं हमारा पर्यावरण। इसमें देखते हैं कि आपको एग्जाम सेंटर या एग्जाम बॉडी के द्वारा कौन-कौन से टॉपिक दिए हुए हैं। तो सबसे पहले मैं बात करूं तो सौर मंडल दिया हुआ है आपके। कौन सा टॉपिक है? सौर मंडल। कि सौर मंडल में हम डिस्कस करेंगे कि ब्रह्मांड से किस प्रकार आकाश गंगाएं, आकाश गंगाओं से किस प्रकार तारे, तारों के बाद किस प्रकार ग्रह, और फिर आपके सौर सदस्यों का निर्माण होता है। फिर हमारे जो हम ग्रह पढ़ते हैं उन ग्रहों की क्या-क्या विशेषताएं हैं, उन विशेषताओं से हमारे किस प्रकार के क्वेश्चन पुटअप किए जाते हैं या पूछे जाते हैं। फिर उसके बाद में हमारा दूसरा टॉपिक है अक्षांश एवं देशांतर। पृथ्वी या फिर ग्लोब का अध्ययन करने के लिए हम कुछ काल्पनिक रेखाओं को मानते हैं जिन्हें हम अक्षांश और देशांतर कहते हैं या लॉन्गिट्यूड या लेटीट्यूड कहते हैं। इन अक्षांश एवं देशांतर का अध्ययन करने के बाद ही हमें एक पृथ्वी के किसी क्षेत्र विशेष के बारे में या फिर किसी क्षेत्र के समय की जानकारी मिलती है। तो दूसरा हमारा टॉपिक होगा अक्षांश एवं देशांतर।
फिर आता है आपके पृथ्वी की गतियां, कि पृथ्वी एक ग्रह है या यूं कहें कि एक पिंड है, इसमें किस प्रकार का रोटेशन होता है। जैसे कि आप शब्द सुनते हैं परिक्रमण, फिर दूसरा आप शब्द सुनते हैं परिभ्रमण, फिर आप सुनते हैं अक्ष पर झुकाव, फिर आप सुनते हैं कि उसका रोटेशन कितना होता है जिससे कि आपकी ऋतुएं आती है। फिर हम इसमें पढ़ेंगे उपसौर व अपसौर की स्थितियां। फिर उसके बाद में आता है आपके वायुदाब एवं पवनें। किसी क्षेत्र विशेष में हवा के द्वारा लगने वाला दाब, जिसमें कि हम प्रमुख रूप से वायुदाब पेटियां पढ़ेंगे। इन पेटियों में जैसे आपके भूमध्य रेखीय निम्न वायुदाब की पेटी, उपोष्ण उच्च वायुदाब की पेटी, उपध्रुवीय निम्न वायुदाब की पेटी, फिर आपके ध्रुवीय उच्च वायुदाब की पेटी। इनके साथ में हम पढ़ते हैं पवने, किसी क्षेत्र विशेष में चलने वाली हवा या फिर पवने। अब इनमें हम पढ़ेंगे अपने स्थायी पवने या ग्रहीय पवने, जो कि व्यापारिक पवने होती है, पछुआ पवने होती है, फिर आपके ध्रुवीय पवने होती है। स्थानीय पवनों में हम पढ़ेंगे चिनूक पवने, फायान, सिमूम, गिबली, खमसिन, ये जो आपके स्थानीय पवने भी चलती हैं उनको हम इनमें साथ में देखेंगे। फिर आता है आपके इसी से रिलेटेबल क्लाइमेटोलॉजी का एक चैप्टर, जिसमें चक्रवात एवं प्रतिचक्रवात की हम बात करेंगे, साइक्लोन और एंटी साइक्लोन। चक्रवात में पहले आपके आएगा उष्ण कटिबंधीय चक्रवात और दूसरा आपके आएगा शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात। इन दोनों चक्रवातों को हम पढ़ेंगे। इनके साथ ही कुछ नाम आप लोगों ने सुने हैं, जैसे कि टाइफून, विली विली, हरिकेन, टोर्नेडो, उनके बारे में भी देखेंगे। फिर चक्रवात समाप्त होते हैं तो प्रतिचक्रवात बनते हैं, उनको भी हम इसके साथ समझेंगे। फिर अगला चैप्टर आता है आपके महासागरीय परिसंचरण। प्रशांत महासागर, अंध महासागर या अटलांटिक महासागर, हिंद महासागर और आपके आर्कटिक महासागर। इन क्षेत्रों में जो भी आपके या इन समुद्री भागों में या महासागरीय क्षेत्रों में जो भी धाराएं चलती है, जैसे कि मैं कहूं आपके Gulf Stream, Labrador, Norway, Irminger, Rennell, Canary, Brazil, Trinidad, Benguela, Agulhas, Mozambique, Madagascar, ये जो धाराएं चलती है इनको हम कहते हैं परिसंचरण। और उसी परिसंचरण को हम आपके विक्षेपी बल, फेरेल का बल, एकमैन स्पाइरल, इन चीजों के साथ में उनका हम अध्ययन करेंगे। तो अगला आपके एक ओशियनोग्राफी का चैप्टर या समुद्र विज्ञान का चैप्टर दिया हुआ है, महासागरीय परिसंचरण। इसके बाद आता है आपके वर्ल्ड geography का अगला चैप्टर, ज्वालामुखी। ज्वालामुखी का मतलब कि पृथ्वी में होने वाली आंतरिक हलचल और उस आंतरिक हलचल से जो कि आपके विस्फोट होता है, सामान्य भाषा में आप कहते हो, उससे पदार्थ निकलते हैं, उन्हें ज्वालामुखी। तो ज्वालामुखी में हम मुख्य रूप से पढ़ेंगे पहले विश्व में ज्वालामुखी के प्रकार, प्रकार के बाद में ज्वालामुखी का वितरण, वितरण के बाद में हम पढ़ेंगे ज्वालामुखी से बनने वाली स्थलाकृतियां। प्रकार में जिस प्रकार से हम अध्ययन करेंगे कि आपने सुना होगा नाम केंद्रीय उद्गार के ज्वालामुखी, दरारी उद्गार के ज्वालामुखी, फिर आपके जागृत, प्रसुप्त, शांत ज्वालामुखी। फिर उसके बाद में आपके आता है ज्वालामुखी वितरण। वितरण में हम पढ़ेंगे कि विश्व में कौन-कौन सी ज्वालामुखी क्षेत्र पाया जाता है, जैसे प्री प्रशांत पेटी, मध्य अटलांटिक पेटी, मध्य महाद्वीपीय क्षेत्र, इन क्षेत्रों के बारे में हम अध्ययन करेंगे। फिर आता है आपके ज्वालामुखी की स्थलाकृतियां। स्थलाकृतियों में हम batholith, laccolith, lopolith, phacolith, sill, dyke, sheet, इन चीजों को हम पढ़ेंगे। तो ये होगा आपके ज्वालामुखी का चैप्टर जो कि जियोमॉर्फोलॉजी या भूगर्भ विज्ञान से संबंधित है। फिर उसके बाद में आता है अगला चैप्टर आपके सामने भूकंप, कि कहीं भी विस्फोट होगा तो उस विस्फोट से धरातल पर या सतह पर क्या होगा, कंपन होगा। उस कंपन को हम कहेंगे भूकंप और इस भूकंप के बारे में हम विस्तार से पढ़ेंगे। तो भूकंप में हम सबसे पहले देखेंगे आपके उत्पत्ति, फिर उत्पत्ति के बाद में देखेंगे भूकंप के प्रभाव और भूकंप का वितरण, कि भूकंप कहाँ कैसे उत्पन्न होता है, अधिकेंद्र क्या होता है, अवकेंद्र क्या होता है। फिर उसके बाद में आपके पी तरंगे, एस तरंगे, एल तरंगे, फिर आपके भूकंप का वितरण कि कौन-कौन से क्षेत्र में भूकंप पाया जाता है, प्री प्रशांत पेटी, मध्य अटलांटिक कटक, मध्य महाद्वीपीय क्षेत्र, फिर आपके भ्रंश घाटी का क्षेत्र, इन क्षेत्रों को हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। फिर आता है आपके लास्ट में एक इन्वायरमेंट का चैप्टर, जो कि आपके यूनिट मेंशन करते हुए साथ में बताती है हमारा पर्यावरण। अब हमारा पर्यावरण में हम देखेंगे पर्यावरणीय समस्याएं, जैसे कि आपके जलवायुविक समस्याएं होती हैं, फिर पर्यावरण से संबंधित वायु प्रदूषण, मृदा प्रदूषण, जल प्रदूषण, फिर आपकी आती है अम्लीय वर्षा, और उनके साथ ही हम देखेंगे इनके समाधान क्या होते हैं, इनके सॉल्यूशन हम किस प्रकार से निकाल सकते हैं या किस प्रकार के सरकार के द्वारा या इंटरनेशनल रिलेशंस के साथ हम इन चीज़ों को समाधान के रूप में ढूंढते हैं। जैसे आप लोग जी ट्वेंटी सम्मेलन सुनते हो या और अन्य जो भी सम्मेलन किए गए हैं उनके बारे में हम यहाँ पर थोड़ा सा देखेंगे। तो ये थी आपके पहली यूनिट geography की, पृथ्वी एवं हमारा पर्यावरण। अब उसके बाद आता है हमारे दूसरा पार्ट इंडियन geography या भारत का भूगोल। यहां पर इंडियन geography में सबसे पहले आप देखिए मेंशन किया हुआ है भारत का भूगोल एवं संसाधन। वहां आपके पर्यावरण एवं समाधान था और यहां पर किसकी बात की गई है, संसाधन की या फिर आपके रिसोर्सेज की, कि इंडिया के बारे में हम पढ़ेंगे और उसको पढ़ने के साथ में ही हमारे जो रिसोर्सेज पाए जाते हैं या इंडिया में जो संसाधन पाए जाते हैं उन संसाधनों के बारे में हम देखेंगे। तो सबसे पहले हमारा चैप्टर है भू आकृतिक प्रदेश। यहां आप लोगों को एक चीज ध्यान में रखनी है कि हम लोग सबसे पहले भारत की स्थिति और विस्तार, भारत की स्थिति व विस्तार, इस पर गौर करते हैं। लेकिन ये चैप्टर हमारे सिलेबस में नहीं है। हमें सबसे पहली चीज यही ध्यान रखनी है। हाँ, जनरल इंट्रोडक्शन में हमें पता होना चाहिए, लेकिन आपको अक्षांश, देशांतर, कितने अपने कर्क रेखा के पास में राज्य पाए जाते हैं, कितने जिले पाए जाते हैं, इन चीजों से बिल्कुल भी आपको माथापच्ची नहीं करनी। तो सबसे पहले ये ध्यान रखना है कि भारत की स्थिति एवं विस्तार, ये चैप्टर हमारे सिलेबस में नहीं है। हमारे सिलेबस का इंडियन geography में पहला चैप्टर है भू आकृतिक प्रदेश, या यूं कहें कि भारत के भौतिक प्रदेश। इसमें हम पढ़ेंगे आपका उत्तरी पर्वतीय क्षेत्र या फिर हिमालय का भाग, फिर आपका आता है मध्यवर्ती मैदानी प्रदेश, फिर उसके बाद में आता है प्रायद्वीपीय पठारी प्रदेश, फिर उसके बाद में हम तटीय प्रदेश और द्वीप समूह, इनका अध्ययन करेंगे। तो भू आकृतिक प्रदेश हमारा पहला चैप्टर है। उसके बाद आता है दूसरा आपके क्लाइमेट, कि भारत में जलवायु, कि भारत में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है, उपोष्ण प्रकार की जलवायु है या शीतोष्ण प्रकार की है या उष्ण प्रकार की है। फिर उसके बाद में इसमें पढ़ेंगे मानसून मैकेनिज्म, कि मानसून किस प्रकार से इंडिया में आता है। और मानसून के साथ ही हम पढ़ेंगे मानसून की थ्योरी, जिसमें कि आपके हेली का शास्त्रीय सिद्धांत, फिर आपके फ्लोन का गतिक सिद्धांत, फिर हम पढ़ेंगे एल नीनो, फिर उसके बाद में पढ़ेंगे ला नीनो, उसके बाद में वोकर संचरण उसमें, और दक्षिणी दोलन, एनसो, ये चीजें आपके इसमें जलवायु में हम काउंट करेंगे। थोड़ा सा इसके साथ कोपेन को और थॉर्नवेट को एक बार थोड़ा सा देख लेंगे, हालांकि अलग से मेंशन इसमें नहीं किया गया है। फिर उसके बाद में अगला चैप्टर आता है आपके प्राकृतिक वनस्पति। तो भारत में पाई जाने वाली वनस्पतियां, जिसमें कि आप सदाबहार वनस्पति पढ़ते हैं, मानसूनी वनस्पति, पतझड़ वनस्पति, फिर आपके उष्णकटिबंधीय कंटीली वनस्पति, फिर उसके बाद में आपके पर्वतीय वनस्पति, सोलास वन, उसके बाद में कोणधारी वन पाए जाते हैं, फिर आपके चौड़ी पत्ती वाले वन पाए जाते हैं, फिर ऊपर अल्पाइन वनस्पतियां पाई जाती है। इनको हम विस्तार से देखेंगे अगले चैप्टर में, प्राकृतिक वनस्पति। फिर आगे चलते हैं वन्य जीवन, कि वन्य जीव जंतुओं से संबंधित हमारे इसमें सारी बातें हम करेंगे। फिर अगला चैप्टर है बहुउद्देश्य एवं नदी घाटी परियोजनाएं। आपके सिलेबस में अपवाह तंत्र इंडियन geography में नहीं है, राजस्थान geography में है लेकिन इंडियन geography में नहीं है। तो हमें नदियों के बारे में ना पढ़ते हुए उनके लिए जो घाटी परियोजनाएं और बहुउद्देशीय परियोजनाएं लागू की गई है उनको पढ़ना है। जैसे कि आपके दामोदर घाटी बहुउद्देशीय परियोजनाएं, टिहरी बांध बहुउद्देशीय परियोजनाएं, गोदावरी बहुउद्देशीय परियोजना, कृष्णा कावेरी बहुउद्देशीय परियोजना, इन परियोजनाओं के बारे में हमें और नदी घाटी परियोजनाओं के बारे में इसमें पढ़ना है। फिर उसके बाद में आता है मृदा, यानी कि अगला चैप्टर है हमारे सॉइल्स।
अब इसमें दो प्रकार का क्लासिफिकेशन हम देखेंगे, एक तो हमारे जो कि आईसीएआर द्वारा दिया जाता है वो, और दूसरा हमारे यूएसडीए द्वारा क्लासिफिकेशन दिया जाता है। आईसीएआर द्वारा जो क्लासिफिकेशन दिया जाता है जिसमें कि हम पढ़ते हैं जलोढ़ मृदा, लाल मृदा, लेटेराइट मृदा, लाल पीली मृदा, फिर बलुई मृदा, लवणीय मृदा, पीट मृदा, पर्वतीय मृदा, इन मृदाओं को हम पढ़ेंगे। उसके बाद में यूएसडीए के क्लासिफिकेशन में जैसे कि आपके एंटीसोल, इंसेप्टिसोल, वर्टिसोल, एल्फिसोल, मोलिसोल, ये जो आपके सॉइल्स पाई जाती है या मिट्टियां पाई जाती है उनको हम इस चैप्टर में देखेंगे। फिर आगे की बात करूं मैं, इंडियन geography का हमारा अगला चैप्टर होगा कि जहां सॉइल्स पाई जाती है तो वहां हमारे फसलें भी उत्पादित होंगी। तो जो आपके खरीफ की फसल, जायद की फसल और रबी की फसल, उनमें आपके खाद्यान्न फसल और फिर आपके व्यापारिक फसलें, इन चीजों को हम विस्तार से देखेंगे। अगला है हमारे इंडस्ट्रीज, उद्योग, कि हमारे फसलें पैदा हो गई, हम हमेशा खेती वाले या फिर अपने जो कृषि प्रधान देश है उसके आधार पर हम देखते हैं, तो इनमें उद्योग होंगे जो कृषि के आधारित होंगे, फिर आपके खनिज आधारित उद्योग होंगे, फिर कुछ अन्य छोटे उद्योग होंगे। जैसे कि मैं यूं बात करूं कि लौह इस्पात उद्योग होगा, एल्यूमिनियम उद्योग होगा, आपके सूती वस्त्र उद्योग होगा, नमक उद्योग होगा, इंजीनियरिंग उद्योग होगा। फिर उसके बाद में हम देखते हैं खनिज। इन खनिजों के आधार पर, और यूं कह सकता हूं कि मैं ये दोनों चैप्टर एक दूसरे से रिलेटेबल है कि खनिज कौन से पाए जाते हैं, धात्विक खनिज, अधात्विक खनिज, और उनके आधार पर हम इनसे रिलेटेबल करते हुए उद्योगों को भी पढ़ेंगे। फिर आपके आते हैं खनिजों में ऊर्जा के खनिज, या यूं कहूं कि संसाधन इनको कह सकते हैं कि गैर परंपरागत परंपरागत संसाधनों में आने वाले खनिज। तो इसके बाद में बात करते हैं परिवहन की, ट्रांसपोर्ट की, कि आपके इंडिया में कौन-कौन सा ट्रांसपोर्ट सिस्टम पाया जाता है, रेल सिस्टम पाया जाता है आपके, सड़क या फिर यूं कहूं कि मोटर वाहन ट्रांसपोर्ट, फिर आपके नेशनल वाटरवेज जो हैं उनको पढ़ेंगे, फिर आपके वायु मार्ग या वायु परियोजनाएं जो लागू की गई है उनको हम परिवहन में पढ़ेंगे। तो रेल, सड़क, वायु और जल परिवहन, इन चारों को इनमें मेंशन करेंगे। फिर आता है आपके पॉपुलेशन, कि काम किसके लिए हो रहा है, पढ़ किसके लिए रहे हैं, हम स्वयं के लिए या सिलेक्शन के लिए, हम किस में काउंट किए जाते हैं, पॉपुलेशन में। तो अगला चैप्टर हमें पढ़ना होगा पॉपुलेशन, जिसमें कि हम पॉपुलेशन की वृद्धि पढ़ेंगे, पॉपुलेशन पढ़ेंगे, डेंसिटी या घनत्व पढ़ेंगे, फिर उसमें आपके साक्षरता, लिंगानुपात, ये चीजें इसमें हम मेंशन करेंगे। फिर उसके बाद आता है मानव संसाधन, ह्यूमन रिसोर्सेज कितने प्रकार के होते हैं और इंडिया के संदर्भ में इनको मेंशन करते हुए हम देखेंगे। फिर आता है विकास के आर्थिक एवं सामाजिक कार्यक्रम कि डेवलपमेंट के लिए कौन से इकोनॉमिक प्रोजेक्ट गवर्नमेंट के द्वारा बनाए जा रहे हैं या बनाए गए हैं। फिर उसके बाद में सोशल कंडीशंस को बेटर करने के लिए या सामाजिकता को बढ़ाने के लिए कौन-कौन से सरकार के द्वारा कार्यक्रम चलाए गए हैं, उनको भी हम विस्तार से देखेंगे। ये बात थी आपके इंडियन geography की, या मैं यूं कहूं कि भारत के भूगोल की। तो दो यूनिट का सिलेबस डिस्कस हुआ। फिर आता है इसके बाद आपके तीसरी यूनिट geography की राजस्थान का भूगोल। राजस्थान का आप एग्जाम दे रहे हो, प्रायोरिटी सरकार की यही रहती है कि राजस्थान के कैंडिडेट ज्यादा से ज्यादा सेलेक्ट हों, और हमेशा एग्जाम में भी आप थोड़ा सा फोकस करके या फिर गौर करके देखो तो आपको पता चलेगा कि राजस्थान के क्वेश्चन का वेटेज ज्यादा दिया जाता है। तो यहां पर अगला जो हमारे यूनिट है तीसरी, राजस्थान का भूगोल एवं संसाधन, यहां भी मेंशन किया गया है कि आपको राजस्थान की फिजिकल डिवीजन पढ़ने के साथ साथ में आपको रिसोर्सेज को भी देखना है। तो पहला वो ही चैप्टर है भौतिक प्रदेश। तो यहां भी आपको ध्यान रखना है राजस्थान की स्थिति एवं विस्तार आपके सिलेबस में नहीं है। हम बोंदू की तरह लेके बैठ जाते हैं किताब को, उसको रटने लग जाते हैं। अब आप सोचेंगे कि पीछे सर क्वेश्चन आए हुए हैं, तो उस टाइम वो चैप्टर मेंशन था, अब नहीं है। इस बात को आप विशेष तौर से ध्यान रखें। भौतिक प्रदेश पहला चैप्टर है जिसमें हम राजस्थान में चर्चा करेंगे कि राजस्थान का उत्तर पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश, मध्यवर्ती अरावली प्रदेश, पूर्वी मैदानी प्रदेश, दक्षिणी पूर्वी पठारी प्रदेश, फिर इनकी जो सब डिवीजन पाई जाती है आपके, उनके बारे में हम चर्चा करेंगे। दूसरा चैप्टर आता है आपके फिर से राजस्थान की जलवायु। किसी भी क्षेत्र विशेष के बारे में पढ़ते हैं तो वहां की जलवायु कंडीशन भी हमें देखनी होगी। तो राजस्थान की जलवायु, अब राजस्थान की जलवायु में कि आपके कितने प्रकार की वर्षा होती है, कौन सा शुष्क है, कौन सा अर्ध शुष्क है, उपार्द्र, आर्द्र, अति आर्द्र, इनको पढ़ेंगे। फिर उसके बाद में मानसून का क्या सिस्टम रहता है, कब मानसून आता है। फीलिंग तो हमें उत्तरी पश्चिमी राजस्थान वालों को तो वैसे ही लगान फिल्म वाली सी फीलिंग आती रहती है, तो फिर भी अपन पढ़ लेते हैं कि जलवायु की क्या कंडीशन पाई जाती है, मानसून कैसे आता है, कब आता है। और उसके बाद में थोड़ा सा हम देखेंगे एक कोपेन का क्लासिफिकेशन, क्योंकि इसमें अलग से मेंशन नहीं किया हुआ है, थोड़ा सा उसको पढ़ लेंगे ताकि एग्जाम में कई बार अगर बदमाशी करे एग्जामिनर तो कोई क्वेश्चन पुटअप हो तो वो हमें पता रहे। फिर उसके बाद आता है आपके अपवाह प्रणाली। तो राजस्थान geography में आपके दिया हुआ है ड्रेनेज सिस्टम या फिर रिवर सिस्टम। तो यहां अपवाह प्रणाली में हम तीनों प्रकार का अपवाह तंत्र राजस्थान का पढ़ेंगे, जिसमें आंतरिक अपवाह तंत्र होगा, बंगाल की खाड़ी का अपवाह तंत्र होगा, फिर आपके अरब सागर का अपवाह तंत्र होगा। उसके बाद अगला चैप्टर आता है झीलें, खारे पानी की झीलें, मीठे पानी की झीलें। फिर उसके बाद में आता है फिर आपके मृदा की राजस्थान में कौन कौन सी मृदा है, कृषि आयोग द्वारा कौन सी बताई गई है, यूएसए के यूएसडीए क्लासिफिकेशन द्वारा कौन कौन सी मृदाएं, जिनमें कि आपके वही नाम इंसेप्टिसोल, वर्टिसोल, फिर आपके एंटीसोल, एरिडोसोल, एल्फिसोल, ये जो मृदाएं पाई जाती है उनके बारे में हम पढ़ेंगे। फिर आता है आपके जल संरक्षण एवं संग्रहण की तकनीकें, क्योंकि राजस्थान में वैसे भी 60% भाग में पानी की कमी रहती है, तो जल संरक्षण पुराने समय से किस प्रकार किया जाता, जैसे कि आपने देखा होगा टोबा, तालाब, जोड़े, कुंड, नाडी, बेरी, ये सारे जो नाम आप लोग सुनते हो उन सभी चीजों का हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे और उनमें संरक्षण और संग्रहण कि वाटर को कैसे हम एक जगह इकट्ठा कर सकते हैं और उसका यूज किया जा सकता है। फिर उसके बाद में आती है आपकी कृषि फसलें।
कि हमने मिट्टी पढ़ ली, पानी पढ़ लिया, तो अब उसका यूज क्या लेंगे, तो फसलें उगाने के लिए भी। तो यहाँ भी हमको वही पढ़ना होगा, खरीफ की फसल, रबी की फसल, जायद की फसल और कोई एक आदि जो व्यापारिक मुख्य फसलें। फिर आता है आपके खनिज एवं ऊर्जा संसाधन कि मिनरल्स कौन से हैं, धात्विक, अधात्विक, फिर उसके बाद में उसमें मेटेलिक, नॉन मेटेलिक या लो धातु या बिना अलो धातु कह सकते हैं, बिना आयरन वाले। फिर आता है ऊर्जा संसाधन कि यहाँ हमारे कोयला कहाँ मिलता है, पेट्रोल कहाँ मिलता है, यूरेनियम कहाँ मिलता है, थोरियम कहाँ मिलता है, इन सभी का डिस्ट्रीब्यूशन हम पढ़ेंगे। तो ये इसमें खनिज के साथ में है आपके ऊर्जा संसाधन। फिर आता है राजस्थान की प्रमुख नहरें कि इसमें हम पढ़ेंगे कैनाल सिस्टम में कि आईजीएनपी का क्या पूरा अपने सिस्टम है, इंदिरा गांधी नहर परियोजना का, गंग नहर परियोजना का क्या है, नर्मदा नहर परियोजना का कौन सा सिस्टम है, और अभी हमारे जो लेटेस्ट चल रहा है कि आपके पूर्वी राजस्थान नहर परियोजना ईआरसीपी प्रोजेक्ट है, उसको काफी बढ़ावा मिल रहा है, उसको ध्यान से देखेंगे। फिर आता है नदी घाटी परियोजनाएं कि ये जो नहरें बनाई गई है और इनके साथ में नदियों की जो घाटी परियोजनाएं उनको अभी हम देखेंगे, जैसे माई बजाज सागर परियोजना, चंबल परियोजना, फिर और अन्य जो इसके साथ की परियोजनाएं उनको भी देखेंगे। फिर आता है परिवहन, ट्रांसपोर्ट वापस से राजस्थान के संदर्भ में और इंडिया के जितने ट्रांसपोर्ट सिस्टम है उनको देखेंगे। फिर आता है आपके उद्योग एवं जनसंख्या, तो हमने खनिज देख लिए तो इनसे रिलेटेबल इंडस्ट्रीज को भी देखना होगा, वही सिमिलर आपके जो मेजर मेजर इंडस्ट्रीज है उनको देखेंगे। फिर आता है पॉपुलेशन, तो राजस्थान की जनसंख्या के बारे में चर्चा करेंगे। फिर आता है आपके पर्यटन स्थल, ये एक चैप्टर इंडियन geography से आपका थोड़ा अलग है कि पर्यटन, आप सब लोग नौकरी लग जाओगे फिर आप घूमने जाओगे, तो उससे पहले ये कहा जाता है कि राजस्थान की एग्जाम कंडक्ट करवाने वाली बॉडी द्वारा कि आपको पता भी होना चाहिए कि आप कहाँ जा सकते हो, तो पैसे आएंगे तो उसका आनंद आप कहाँ लोगे, उसके लिए आपके जोड़ दिया गया है पर्यटन स्थल कि पर्यटन सर्किट कौन-कौन से हैं, किन पर्यटन सर्किटों को अपडेट किया गया है, कौन सी सरकार द्वारा योजनाएं चलाई जा रही है। फिर आता है वन एवं वन्य जीवन, फिर टाइगर प्रोजेक्ट कौन-कौन से हैं, अभ्यारण्य कितने हैं, किन अभ्यारण्य की क्या विशेषता है, कौन सा किस जीव के संरक्षण के लिए बनाया गया है। ये बात यहां तक तो थी हमारे सिलेबस की। तो पहला पार्ट वर्ल्ड geography का और उसमें साथ में पर्यावरण की समस्याएं, फिर उसके बाद में दूसरा आपके इंडियन geography का और उसके साथ में रिसोर्सेज, फिर तीसरा पार्ट rajasthan geography का और उसके साथ में रिसोर्सेज। यहां तक आपके चर्चा हुई है सिलेबस की।